Hey everyone, AnuRaj family kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल ही नाश्ता की नई रेसिपी, जो कि बिल्कुल एक चम्मच के तेल से बनने वाली है और साथ में ये बहुत हेल्दी है और बहुत ही आसान तरीके से बन जाएगी। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है, उसमें ले लूँगी मैं एक छोटी कटोरी सूजी, और ये सूजी बारीक वाली है। यहाँ पर आप चाहे तो मोटी वाली सूजी भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने बारीक वाली सूजी लिया और थोड़ा सा मैं इसमें पानी डाल दूँगी और थोड़ी देर के लिए हम इसको मिलाकर पानी में अच्छी तरीके से थोड़ी देर के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि इसमें थोड़ा बहुत जो है ना फूलना वो हो जाए। अगर आप अभी नहीं रखेंगे तो आपको बैटर को बाद में रखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए हमारी सूजी को जो हमने पानी में डाला था तो देखिए फूल गई है अच्छी तरीके से। अभी थोड़ा सा पानी ऑब्जर्व कर लिया है। तो यहाँ पर अब हम इसमें कुछ और चीज़ें डालेंगे। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। यहाँ पर मैंने एक कद्दूकस आलू कर लिया, कच्चा आलू को कद्दूकस कर लिया है, उसको मैं यहाँ पर धोकर डाल दूँगी। और ये बिल्कुल नया नाश्ता है, बिल्कुल ही नई रेसिपी है जो बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, तो इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और यहाँ पर मैंने बिल्कुल बारीक प्याज, इसको भी कद्दूकस ही किया है, लंबा लंबा, इसको भी मैं डाल लूँगी। यहाँ पर एक दो सब्जियाँ अगर आपके पास है तो आप उन्हें भी इसको ऐड कर सकते हैं, जैसे कि गाजर हुई, मटर हुआ, इस चीज़ों को आप डाल सकते हैं। और बारीक चॉप्ड यहाँ पर मैंने डाल दी है ग्रीन चिली, और साथ में थोड़ा सा मैंने बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी डाल दिया है। और उसके बाद मैं डाल दूँगी इसमें स्वाद अनुसार नमक, और थोड़ा सा मैं डाल दूँगी यहाँ पर, मैं यहाँ पर डालूँगी थोड़ी सी दही, और उसके बाद हम इन सबको हम मिला लेंगे अच्छी तरीके से। तो यहाँ पर इन सबको डालने के बाद यहाँ पर इसमें डाल देती हूँ थोड़ी सी दही, हमें ज़्यादा नहीं डालना है, दही हम थोड़ा सा ही डालेंगे। दही से ये बढ़िया सा बैटर हमारा फूल भी जाएगा और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा। तो इन सबको मिला देंगे और पाँच मिनट के लिए हम फिर से इसको ऐसे ही ढककर एक साइड में रख देंगे। तब तक हमारा बैटर एकदम गाढ़ा हो जाएगा। बैटर को हमें पतला नहीं करना है, हमें इसको गाढ़ा ही रखना है, बिल्कुल जैसे कि बहुत ज़्यादा जमा हुआ होता है ना, इस तरीके का। तो यहाँ देखिए थोड़ी देर बाद ही हमारा बैटर गाढ़ा हो गया इस तरीके से बिल्कुल। तो अब हम ले लेंगे हम एक थाली, और थाली को मैं तेल लगाकर ग्रीस कर लूँगी। तो यहाँ पर हमें इस चीज़ को देना है स्टीम, क्योंकि हम बहुत ही हेल्दी बनाने वाले हैं तो हम इसको स्टीम देंगे। अगर आपके पास स्टीमर है या फिर कोई और चीज़ जैसे कि जाली वाली थाली होती, उस चीज़ों में भी आप इसको भाप दे सकते हैं। नहीं तो मैं जो आपको तरीका बताने जा रही हूँ, इस तरीके से भी आप बहुत ही आसान तरीके से आप भाप दे सकते हैं। तो यहाँ पर प्लेट में मैंने तेल लगा कर देखिए पूरे बैटर को फैला लिया है अच्छे से। उसके बाद हम इसको भाप देने के लिए रख देंगे।
और ये इडली नहीं है ना ही इडली का बैटर है, बिल्कुल बहुत ही अलग हटके इसका टेस्ट आएगा। तो यहाँ पर इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ले ली, उसमें पानी डाल दिया है दो ग्लास और इसको पानी को खौला लिया है। उसके बाद मैं इसमें रख दूँगी बीच में एक कटोरी, ताकि उसके बाद अगर आपके पास स्टैंड वगैरह है तो आप वो भी रख सकते हैं। और कटोरी में भी मैं पानी डाल दूँगी ताकि वो बिल्कुल भी हिले नहीं इधर उधर। तो कढ़ाई में हम रख देंगे कटोरी और उसके ऊपर बहुत ही ध्यान से हम अपनी प्लेट को रख देंगे। आप इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि आप जो भी बर्तन लें तो वो कढ़ाई के अंदर आपका अच्छी तरीके से आ जाए कि जब भाई आप उसे ढकें तो उसमें भाप ना निकले। तो जो मेरी प्लेट है वो कढ़ाई के अंदर बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी। तो हम इसको रख देते हैं और फिर हम इसको कवर करके पाँच से सात मिनट के लिए ढक देंगे। जितनी देर में ये अच्छे से भाप से पक जाएगा उतनी देर के लिए हम पका लेंगे। तो अगर आपको बैटर बहुत मोटा रखा तो आप थोड़ी देर के लिए और रखेंगे, नहीं अगर ये पतला है थोड़ा सा तो जिस तरीके से आपका बर्तन है उस तरीके से आप रख दीजिए और फिर इसको पाँच से सात मिनट के लिए पकने के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए थोड़ी देर बाद मैंने चेक किया तो ये देखिए हमारा बैटर अच्छी तरीके से भाप में पक चुका है। तो हम इसको अभी थोड़ा सा चाकू लगाएंगे साइड से और बहुत ही आसान तरीके से निकल आएगा, बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं। तो अभी मैं इसको यहाँ पर निकाल लूँगी और बिल एक से दो मिनट के लिए हम इसको ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम इसको निकाल लेंगे और फिर हम इनके छोटे-छोटे पीसेस कर लेंगे क्यूब में, या फिर आप और किसी तरीके से करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। यहाँ देखिए मैंने इसको पलट लिया और ये कितने आसान तरीके से निकल आया और बिल्कुल परफेक्टली कुक हो गया, अच्छी तरीके से सेट हो गया है। तो यहाँ पर मैं इसको छोटे पीसेस कर लेती हूँ और फिर उसी कढ़ाई में मैंने ले लिया है थोड़ा सा तेल। तेल आप जितना रखना कम से कम रखना चाहते हैं उतना कम रख सकते हैं। और तेल जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा मैं इसमें डाल दूँगी राई और जीरा और इसको थोड़ा सा चटकने देंगे। साथ में डाल दिया है करी पत्ता और उसके बाद मैं डाल दूँगी बिल्कुल एक चुटकी हल्दी और थोड़ा सा लाल मिर्च। हल्दी और लाल मिर्च बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं आप इसको ऐसे ही वाइट कलर का रहने देंगे। हल्दी और लाल मिर्च डालने से थोड़ा सा चटक आ जाएगा, अगर आप थोड़ा सा इसको टेस्टी रखना चाहते हैं तो, नहीं तो आप इसको हल्दी और मिर्च को स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पर डाल दूँगी हमने जो पीसेस कट किए हैं उसको यहाँ पर डाल देंगे और इनको हम दो मिनट के बिल्कुल अच्छे से हिलाते हुए मिला लेंगे ताकि जो मसाला थोड़ा सा भी है वो सारे हमारे पीसेस में लग जाए और बिल्कुल बढ़िया सा एक क्रंच आ जाए इनमें। उतनी देर के लिए हम इसको चला लेंगे। और लास्ट में इसके हम डाल देंगे ऊपर से धनिया पत्ती और हमारा झटपट बहुत ही हेल्दी नाश्ता, बिल्कुल नया नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। ये बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा, सभी को पसंद आएगा और ये बहुत सबसे ज़्यादा बहुत हेल्दी है। देखिए बिल्कुल स्पॉन्जी बनकर तैयार हुआ और इसका टेस्ट इतना बढ़िया आता है ना कि आप झटपट जैसे ही बनेगा ख़त्म भी हो जाएगा। तो बच्चों को आप केचप के साथ दीजिए इसको, आप ग्रीन चटनी, लाल चटनी, धनिया की चटनी किसी के भी साथ खाएंगे ना और इसको प्याज वगैरह के भी साथ खाएंगे ना तो ये इतना बढ़िया लगता है टेस्टी कि आप जब बनाएंगे ना, उसके बाद जब आप खाएंगे तो आप तो आप इसे बार-बार ज़रूर बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, देखने में कितना अच्छा लगता है। तो अब हम इसे प्लेट में निकाल लेते हैं और फिर इसे सर्व करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने निकाल भी लिया है। अभी मैंने इसको केचप के साथ सर्व किया है। बच्चों को केचप के साथ खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पर देखिए कितना बढ़िया लग रहा है अभी देखने में, हल्दी की वजह से देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो अगर आप डालना चाहें तो डालें, नहीं फिर ना डालें। तो यहाँ पर मैं इसे आप सुबह के नाश्ते में या टिफ़िन के लिए भी बहुत ही बढ़िया आइडिया, आप टिफ़िन में भी इसको दे सकते हैं। बहुत ही बच्चे बहुत ही आसान तरीके से खा लेंगे, या फिर शाम का नाश्ता हो या फिर कोई मेहमान आ जाए उसके लिए भी बनाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।